एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जो टियामिंग होता है वो सरप्राइजिंगली होता है, वो उस पोर्टल के बाहर आ जाता है और जैसे ही बाहर आता है वो उस लड़की को या फिर कहीं औरत को है वो मार देता है। जो टियामिंग की जो पावर होती है या फिर कहीं जो उसकी स्पेशल पावर होती है वो रिलोड हो रही होती है फ़िलहाल तो। टियामिंग होता है वो आगे बढ़ ही रहा होता है, तभी वो हमें सोल वाली लड़की को है वो दिखाया जाता है जो कि आती है और बोलती है कि यंग मास्टर है वो आपको थोड़ा सावधान रहने की है वो ज़रूरत है तो थोड़ा सावधान रहो। टियामिंग होता है वो अपने ड्रैगन सेंस को है वो लेवल वन के है वो मतलब एक्टिव है वो कर लेता है और उसे वार्निंग भी है वो मिल जाती है और जैसे ही सामने देखता है तो उसे पता चलता है कि सामने से बहुत ज़्यादा नुकीले पत्थर है वो आ रहे होते हैं। इतने नुकीले होते हैं कि एक बार पड़े तो फट जाए। जैसे सिस्टम से वो चेक करता है कि इनकी कोई कमियाँ हैं जिसे मैं डॉच कर सकूँ तो उसे पता चलता है कि इन पत्थरों में या इन स्पाइक्स में वो कोई भी कमियाँ नहीं होती। अगर ये लगी तो गन फट जाएगी। और ये अनडॉजेबल है यार, इनकी तो अब लगने वाली है। और वो सारे के सारे स्टोन होते हैं, वो टियामिंग के ऊपर है, वो बड़ी रफ्तार के साथ ये वो अटैक है, वो कर देते हैं। अब ये फोर्स इतनी ज़्यादा होती है कि अगर एक बंदे को इसका अटैक भी है वो लग जाए तो उसके वो लग ही जाएँगे। सच में यार कोई चांस नहीं है बचने का। टियामिंग को दिखाया जाता है जो कि है वो उन सभी पत्थरों के बीच में ही है, वो फंस चुका होता है और अपने मन के अंदर है वो बोल रहा होता है कि ये वो काफ़ी ज़्यादा ये वो क्लोज था। मतलब यार नीचे का औज़ार है वो कट से कट से वो बचा है यार, या इन जैसे लोगों से लड़ना यानी अपने औज़ार को खो देना। आपको पता होगा कि पिछले एपिसोड में जो टियामिंग ने वो उन बंदों से वो काफ़ी ज़्यादा खजाना है वो लूटा होता है। टियामिंग ने वही खजाना यहाँ पे है वो दांव पे लगा दिया होता है। टियामिंग को पूरा पता चल गया होता है कि वो इस अटैक को डॉच नहीं कर सकता तो उसके पास एक ही ऑप्शन था कि वो दूसरे अटैक को यहाँ पे बना लेता है। उसने सारे जो चीज़ें लूटी होती हैं उन्हीं को है वो अपनी शील्ड बना लेता है। टियामिंग होता है वो देखता है तो उसके सारे जो चीज़ें होती है वो टूट चुकी होती है और वो बोल रहा होता है, ये बहुत ज़्यादा बड़ा ही है, वो घाटे का सौदा रहा मेरे लिए। मतलब यार मैंने जो सामान उन लोगों से वो लूटा था, मुझे आज ये वो मजबूरी में वो यूज़ करना पड़ा। मैं तो इन अटैक या फिर इन चीज़ों से वो बिल्कुल भी वाकिफ नहीं था। अगर इनमें से कोई रेयर ट्रेजर निकला होता तो यार मेरे तो वो लोन लग जाते यार मेरे पास तो कुछ बचा ही नहीं है, अब यार क्या करूँ। हमें उसी लड़की को दिखाया जाता है या फिर कहीं वायु को दिखाया जाता है जो कि है वो बोल रही होती है कि यंग मास्टर आप क्या ठीक है, आपको कोई चोट वोट तो है वो नहीं आई। तो टियामिंग होता है वो हैरान होता है और बोलने लगता है कि वायु तुम तुम कब है वो जागरूक हो या फिर कहीं तुम तो है वो अचानक से वो गायब हो गई थी तो तुम यहाँ पे कर क्या रही हो। वायु होती है वो बोलने लगती है कि यंग मास्टर मुझे वो रिलोड होने में कोई ज़्यादा खास टाइम है वो लगता नहीं है, तो आपको चिंता करने की है वो कोई भी ज़रूरत नहीं है। वैसे भी आपको पता होगा कि हम दोनों ने वो एक दूसरे से एक प्रॉमिस किया था। ये प्रॉमिस तो नहीं यार, मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट की थी कि आप उसे वो पूरा कर पाएंगे। वायु होती है वो बोलने लगती है कि मैंने आपसे क्रिस्टल ढूँढने के लिए वो कहा था और सामने देखिए वही क्रिस्टल है वो सामने से है वो घूम रहा है, तो आप समझ चुके होंगे कि आपको वो क्या करना है। तभी टाइमिंग की नजर होती है वो अचानक से किसी चीज पे वो चली जाती है जिसे देख के वो हैरान होता है कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है। हमें दिखाया जाता है जो व्हाइट हेयर वाली लड़की होती है वो बच चुकी होती है टाइमिंग के अटैक से और वो बोलने लगती है यार तुमने तो सच में मुझे सरप्राइज करके रख दिया। मतलब यार काफी ज्यादा साल हो गए, मैंने काफी ज्यादा लोगों को देखा है पर तुमसे अच्छा कोई भी नहीं यार, कोई भी है वो सेकंड लेवल के बाद है वो वापस नहीं आया जिंदा, और तुमने पता नहीं कैसे जो डीमन ट्रायल को है वो आसानी से वो पार कर लिया विदाउट किसी हानि के। टाइमिंग होता है वो अपने मन के अंदर है वो थोड़ा बहुत है वो कंफ्यूज हो चुका होता है, वो बोल रहा होता है कि ये कैसे हो सकता है यार, मैंने तो इसे दो टुकड़ों में वो बांट दिया था तो फिर ये जिंदा कैसे है अभी।
आई होती है वो टियामिंग को है वो बताने लगती है कि ये जो औरत है वो सोल सप्रेसिंग क्रिस्टल का है वो इस्तेमाल करती है। यहाँ पे जो पूरी बिल्डिंग है या फिर कहीं जो तवायफ खाना है, आगे जो पूरी एनर्जी होती है वो अपने अंदर है वो स्वेलो है वो करती रहती है, जिससे उसकी पावर भी है वो बढ़ती रहती है। भले अगर सीधे शब्दों में वो कहा जाए, अगर ये चाहे तो इस पूरे ब्रोथल को है वो अपने अंदर कर लेगी या फिर इसकी पावर को अपने अंदर, तो ये पूरे है वो जगह पे राज कर सकती है। क्योंकि यार देखो ठरकी लोगों की बिल्कुल भी कमी है वो नहीं होती है, वो यहाँ पे आते रहेंगे, अपनी पावर है वो देते रहेंगे, मर जाएंगे, किसी को क्या पता चलेगा। तो भाई होती है वो टियामिंग से वो बोलने लगती है कि अगर तुम्हें इसे है वो खत्म करना है तो सबसे पहले तुम्हें इसे क्रिस्टल को है वो तोड़ना होगा, उसके बाद तुम्हें वो इसका और जो ब्रोथल का कनेक्शन है वो तोड़ना पड़ेगा। अगर हम ऐसा कर देते हैं तो शायद हम इन लोगों को है वो मार सकते हैं, अगर हम ऐसा नहीं कर सकते हैं तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा बड़ा खतरा है वो हो सकती है। तो वो लड़की होती है वो बोलने लगती है यार सच में कहूँ तुम्हारा टैलेंट तो है वो अलग ही लेवल पे, बट जो तुम्हारी बॉडी है वो कुछ खास है। तुम जिस तरीके से अपनी रिलम को है वो इंक्रीज है वो करते हो वो काफी ज्यादा तारीफ काबिल है, और जो तुम कर रहे हो वो बहुत ज्यादा अच्छी बात है। बट जो तुम्हें कहूँ एक तारीफ है तुम्हारे लिए, तो मैं वो डुअल कल्टीवेशन की एक प्रॉपर फर्नेस हो, अगर जो टाइम है वो करते रहे, मतलब जो तुम डुअल कल्टीवेशन है वो करते रहे तो वो सबसे फिट है वो तुम पे ही बैठती है। ऐसी बात नहीं है कि तुम्हारे अंदर है वो ठरक नहीं है, तुम्हारे अंदर भी है वो ठरक प्रॉपरली है, बट तुम्हें उसे कंट्रोल करना है वो जानते हो। इस वाइडर वाली लड़की का नाम जी विंग है वो बताया जाता है, और उसकी रिलम होती है वो अननोन होती है, किसी को भी उसके बारे में वो नहीं पता होता है, मतलब हमारे सिस्टम को मतलब सिस्टम को भी नहीं पता। टाइमिंग होता है वो बोलने लग गया यार ये क्या हो रहा है मेरे साथ, यार मैं जो भी करने की कोशिश कर रहा हूँ वो बिगड़ता ही है वो चला जा रहा है। यार पहले तो इस ब्रोथल को देखो तो लगता है ये एकदम नॉर्मल है, बट अगर हम इसकी रिलम की बात करें तो ये युआन रिलम के भी है वो काफी ज्यादा ये वो ऊपर है, तो ये बहुत ज्यादा बड़ा है वो खतरा बनते जा रहा है। अगर मैं अपनी और इसकी जो पावर है यानी जीविंग की है वो पावर है वो मैच भी करूँ तो मेरी पावर है उससे तो बिल्कुल भी है वो मैच नहीं करती, वो हम उससे वो अलग ही लेवल पे वो पहुंच चुकी है अभी। टाइमिंग होता है वो उसके दिमाग में कुछ भी नहीं चल रहा होता है तो वो कुछ भी बोलना है वो शुरू कर देता है कि अच्छा तो तुम मुझसे कहना चाहती हो मैं तुम्हारे कहे अनुसार है वो चलता रहूं, तो यार बिल्कुल भी नहीं, ऐसा करो यार मैं जो तुमसे कह रहा हूँ वो कर दो तो ये तुम्हारी लाइफ के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा। अगर तुम गुड बॉय हो तो तुम ये काम है वो करोगे। मुझे अभी तक यही नहीं पता चला ये साला लड़का है कि लड़की। जीविंग होती है वो उससे वो इम्प्रेस हो जाती है और डियामिंग से वो बोलने लगती है यार सच में यार तुम मुझे काफी ज्यादा वो इम्प्रेस है वो करते चले जा रहे हो, तुम काफी ज्यादा इंटेलिजेंट हो। ऐसे भी यार मुझे वैसे लोग है वो बिल्कुल भी है वो पसंद नहीं जो कि अपने पैरों पे खड़े नहीं रह सकते। यार खड़े छोड़े तो यार बात ही छोड़ो खड़े रहने की, तो तुम्हें वो बैठ भी नहीं सकते अपने पैरों पे। फिर वो बोलने लगते हैं यार तुमने इस टेस्ट में मेरी सबसे ज्यादा है वो चीजें है वो गेन कर ली, मेरा इंटरेस्ट है वो गेन किया है तुमने यार, और अगर तुमने ये सब चीजें वो गेन की हैं तो तुम्हें प्राइज तो मिलना चाहिए, और प्राइज के तौर पर मैं तुम्हें अपनी लाइफ की सबसे ज्यादा हाईएस्ट अप्रेंटिस है वो दे रही हूँ। मतलब सभी लड़कियों को उसके पीछे लगा देती कि भैया कर लो। वो उससे वो बोलने लगते कि मैं तुम्हें सबसे ज्यादा है वो इम्पॉसिबल या फिर क्या बहुत ज्यादा अच्छी इमेजिनेशन है वो देने वाली हूँ। मतलब अगर जो तुम्हारे दिल में जो हवस है वो तुम एक ही बार में वो पूरी कर सकते हो, जस्ट ट्राई it. जीवेंगे होती है वो उसे वो बोलने लगता है कि देखो यार मैं ऐसा चाहता ही हूँ कि तुम वो इसके साथ है वो सो जाओ और ऐसी मीठी नींद सो कि दुनिया में वो कुछ भी हो जाए बट तुम्हें वो जाग ना पाओ। वायु होती है वो टियामिंग से वो बोलने लगती है कि ये लोग तो है वो शायद है वो मर चुके हैं और इसी ब्रोथेल का एक पार्ट है वो बन चुके हैं। इन सभी लेडीज़ को है वो ये बंदी है वो है वो हैंडल है वो कर रही है। सिंपली कहूँ तो ये तुम्हें भी है वो अपने जैसा ही है वो बनाना चाहती है। तुम्हारी सारी पावर को अपने पास है वो रखना चाहती है because तुम्हारे पास है वो कुछ स्पेशल है। लेडीज़ होती है वो टियामिंग की ओर है वो बढ़ रही होती है बट जो टियामिंग के आस पास से बहुत ज़्यादा डार्क हो रहा है वो फैल रहा होता है जो कि तारीफ़ काबिल होता है। टियामिंग होता है वो एक बोतल के सारे अपने सारे डीमंस को या फिर कहीं स्केलेटन को है वो बुला लेता है और बोलने लगता है कि यार मैं आपकी काइंडनेस की बहुत ज़्यादा ये वो इज़्ज़त है वो करता हूँ मैं बट यार मेरी भी एक शर्त है। मेरे लौंडे भी यार बहुत ज़्यादा ये वो भूखे हैं तो मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले यार मैं खाऊं, उससे पहले मेरे लौंडे वो पानी तो पी लें। समझ रहे हो ना यार, यहाँ पे सिर्फ़ है वो दो दो गोल्डन स्केलेटन है, जो हमारा टियामिंग होता है वो अपनी पूरी आर्मी को ही है वो गोल्डन बनाना चाहता है, उसकी सिंपल ही है वो उसे मौका मिल चुका है तो वो क्यों छोड़े। अब सिस्टम भी आगे है वो बता देता है कि जो स्केलेटन आर्मी है वो यहाँ पे आ चुकी है और जो फीमेल कल्टिवेटर है वो बहुत ज़्यादा ही है यहाँ पे या फिर कहीं ज़ॉम्बी है। टियामिंग के स्केलेटन होते हैं वो भी फुल्ली जोश में है वो आ चुके होते हैं कि भैया आज तो पेलेंगे, पूरी पावर चाहिए हमें भी। सारी ज़ॉम्बी गर्ल्स होती हैं और जो हमारे टियामिंग के सारे स्केलेटन होते हैं वो एक दूसरे की तरफ़ है वो ऐसे बढ़ने लगती हैं कि भैया आज तो खाना यहीं पे है मतलब खा सको तो खा लो। जो ये होती है वो बोलने लगती है कि यार तुम्हारे पास भले ही कितनी भी हो मैन पावर है वो क्यों ना हो, बट तुम्हें पता होगा कि औरत के सामने तो हर कोई है वो पिघल जाता है, तो आखिरकार ये लोग है वो तुम्हें है वो क्या बचा लेंगे। जस्ट वेट यार, देखो तुम्हारे साथ है वो क्या क्या होने वाला है। फिर हमें दिखाया जाता है अचानक से वो थोड़ी सी है वो हैरान हो जाती है, जैसे ही है वो सामने है वो देखती है, पता चलता है कि सामने जो टियामिंग के स्केलेटन होते हैं वो अलग ही हद तक है वो पहुँच चुके होते हैं, वो बहुत ज़्यादा ये वो मज़े वो ले रहे होते हैं, जिसे देख के जी होती है वो बोलने लगती है कि आखिरकार जो तुम्हारे स्केलेटन है वो कर क्या रहे हैं। मतलब यार एक इंसान करता है तो समझ में भी आता है, बट ये स्केलेटन तो भी यार अलग ही लेवल पे, वैसे भी हवसी लौंडे हैं। सारी लड़कियों को है वो सारी तरीके से यार मज़े ले रहे होते हैं, सारे एकदम मज़ा ही आ रहा है भाई गॉड। स्केलेटन भी होते हैं वो बोलने लगते हैं कि देखो भाई यार तुम हमें वो मना नहीं कर सकती, वैसे भी तुम ही ने वो ये सारी जो लड़कियां हैं वो हमारे मास्टर को ऐसा है वो गिफ्ट दी थी स्पिरिचुअल एनर्जी के लिए, बट यार मास्टर को पसंद नहीं है तो हम भी यार किसी से कम है क्या। हमें पता चलता है कि जो स्केलेटन पावर है वो ले रहे होते हैं वो उन्हीं की बॉडी में है वो ओवरलोडेड है वो हो चुकी है, जिसी की वजह से जो हमारी जो जितनी भी स्पिरिचुअल एनर्जी होती है वो टियामिंग के बॉडी के अंदर है वो ऑटोमेटिकली वो ट्रांसफर होने लगती है। टियामिंग की जो स्पिरिचुअल एनर्जी होती है वो ट्वेंटी थ्री परसेंट से फोर्टी नाइन परसेंट तक जाती है और फोर्टी नाइन परसेंट से एटी परसेंट तक जाती है और एटी परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक है वो चली जाती है। अब टियामिंग होता है वो बोलने लगते है कि अब पीछे मुड़ने की कोई सवाल ही है वो पैदा नहीं होता। बाय the way यार जो एनर्जी है वो काफी ज्यादा ही है वो बहुत ज्यादा शानदार। अब जी होती है वो बोलने लगती है ये सारे स्केलेटन है वो तुम्हारी सबसे बड़ी मिस्टेक है वो बन सकते हैं। ये सुनते ही टियामिंग होता है वो अपनी डैगर का बहुत ज्यादा शानदार सा स्लैश है वो उसके ऊपर ये वो लगा देता है, बोलता है कि चुप रहे बहन की। जी होती है वो अपने सामने सेक्रेट लाइंग फ्लाइंग शीट है वो लगा लेती है, जो कि है वो सही होती है, मतलब इतनी ज्यादा पावरफुल होती है कि जो टियामिंग।
का अटैक जैसे ही शील्ड को वो टकराता है तो कुछ पता ही नहीं चलता क्या हो रहा है। जो लड़की होती है वो काफ़ी ज़्यादा ये वो पावरफुल होती है फ़िलहाल तो और उसके आगे क्या होता है वो देख लेते हैं। जो लड़की होती है यानी ये होती है वो बोलने लगती है कि सबसे पहले तो मैंने सोचा था कि ये जो स्केलेटन है वो सिर्फ़ तुम्हारे हाथों के है वो या तुम्हारे हाथों के सहारे ही है वो चलते हैं, बट जहाँ तक मुझे पता चल रहा है कि इन लोगों के पास भी है वो खुद की अकल है। जैसा कि पिछले यार काफ़ी ज़्यादा एपिसोड पहले हमें बताया गया था कि जो स्केलेटन होते हैं वो जैसे ही डुअल कल्टीवेशन या फिर स्पिरिचुअल एनर्जी है वो पाते हैं तो उनके अंदर भी है वो कॉन्शियसनेस है वो आ जाती है और थोड़ी मेमोरी या फिर कहीं थोड़ी अच्छी याददाश्त आ जाती है। ये होती है वो बोलने लगती है टियामिंग को देख के कि आखिरकार कौन कह सकता है ये जो स्केलेटन है उनके पास इतना ज़्यादा अच्छा दिमाग है, वो थोड़ी एनर्जी अपने पास रख रहे हैं और बाकी की एनर्जी है वो अपने मास्टर यानी टियामिंग को है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो ऐसा फ्यूचर में हो सकता है कि इसके पास है वो काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल है वो एनर्जी हो जाए और एक ना एक दिन ये शायद पूरे का पूरे हमारे सेट को ही है वो बर्बाद कर दे, because ये काफ़ी ज़्यादा अजीब बंदा है जिसे मैंने आज से पहले वो कभी भी ऐसे नहीं देखा। ये होती है वो अपने मन के अंदर है वो बोलने लगती है कि इसकी जो ये मेथड है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा ये वो पसंद है वो आ गई है, बहुत ज़्यादा बड़ा ये वो ट्रेजर है यार, मैं कंट्रोल नहीं कर सकती। ऐसा करते हैं हम इसका ये होती है वो बोलने लगती है कि मैं यार सच में इस बंदे का सिर खोल के वो देखना चाहती हूँ कि आखिरकार इस बंदे के दिमाग में है वो है क्या, और अपने गॉड फादर को भी ये ज़रूर है वो दिखाना चाहूँगी जिससे उन्हें भी इस चीज़ में वो इंटरेस्ट आए। हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे जो बैरियर फाइट हो रही होती है, मतलब जो बैरियर पे हमारे टियामिंग ने अटैक किया होता है वो थोड़ा बहुत है वो कमज़ोर पड़ रहा होता है। टियामिंग होता है वो अपनी पावर को इस्तेमाल करते हुए वो बोल रहा होता है कि मैं अपनी पावर का बहुत ज़्यादा बड़ा हिस्सा है वो इस्तेमाल है वो कर रहा हूँ, बट फिर भी मैं उसको है वो पूरी तरीके से नहीं कर पा रहा ब्रेक, क्योंकि हम दोनों की रिलम में वो ज़मीन आसमान का है वो फ़र्क है। अगर मैं चाहूँ तो भी इसे एंड अप है वो नहीं कर सकता। टाइमिंग होता है वो थोड़ा दिमाग चलाता है और वो सोचने लगता है कि इसके पास जितनी पावर है वो मुझे अपने एक ही अटैक के साथ ही है वो खत्म है वो कर सकती है, बट फिर भी वो नहीं कर रही, आखिरकार माजरा क्या है। फिर टाइमिंग को एक चीज़ है वो समझ में आती है, वो बोलने लगता है कि नहीं अब ऐसा मत कहना कि ये सब यहाँ पे चल रहा है। अचानक से टाइमिंग होता है वो एक नॉर्मल स्टेज में वो पहुंच जाता है जो कि काफी ज्यादा ये वो अजीब होता है और टाइमिंग की जो पावर होती है वो काम नहीं हो रही होती है। हमें पता चलता है कि जो टाइमिंग के स्केलेटन भी होते हैं वो धीरे धीरे करके भी वो डिसअपेयर है वो होने लगते हैं, मतलब वो लड़कियां भी गायब होने लगती हैं और जो टाइमिंग के स्केलेटन भी है वो डिसअपेयर होने लगते हैं। फिर हमें सभी को दिखाया जाता है, मतलब जो मैंगशा होता है और जो हमारा टाइमिंग होता है वो मतलब बेदूत बड़े होते हैं और जो उसके सामने होती है फेइंग, उन्होंने मतलब मैंगशा को वो पकड़ा होता है, टाइमिंग नीचे पड़ा होता है। बस इसी के साथ ही एपिसोड भी यहीं पे खत्म हो जाता है। बकचोदी ना करूंगा इस एपिसोड में तो यार हो नहीं सकता। तो एपिसोड टिल the end खत्म हो चुका है, तो till the end bye good bye sayonara और बाय बाय।